गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, कैसे हो आप? आज हम आपके सामने H C F highest common factor आपको समझाने जा रहे हैं। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए फैक्टर्स क्या होते हैं। सबसे पहले आपको फैक्टर्स के बारे में पता होना चाहिए, फैक्टर्स क्या होते हैं। फिफ्टीन, हमारे पास फिफ्टीन एक नंबर है, इसके हमें फैक्टर फाइंड करने हैं। तो हमें, हमने ये देखना है कि फिफ्टीन कौन कौन से टेबल में आता है। वन के टेबल में सभी आते हैं तो वन तो आप लिखोगे ही, वन। नेक्स्ट है थ्री, थ्री के टेबल में फिफ्टीन आता है तो आप थ्री लिखोगे। थ्री के बाद फाइव, फाइव के टेबल में फिफ्टीन आता है, थ्री फाइव, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, एंड नेक्स्ट फिफ्टीन के टेबल में खुद ही फिफ्टीन आता है। तो हमारे पास जो हमारे फिफ्टीन के फैक्टर हैं वो क्या होंगे, वन थ्री फाइव फिफ्टीन, कि जिस टेबल में हमारे पास फिफ्टीन आता है वो इसके फैक्टर हैं। तो one three five fifteen is a factor of a fifteen. Factors निकालने के हमारे जो है, हमारे पास एक मेथड होता है ट्री मेथड। एक हमारे पास फैक्टर निकालने का ट्री मेथड भी होता है। जैसे हमारे पास ट्वेंटी फोर गिवन है, इसके हमें फैक्टर फाइंड करने हैं, तो आप क्या करोगे, सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, आप एक साइड सिक्स लिखोगे और एक साइड फोर लिखोगे। सिक्स के टेबल में फोर पर ट्वेंटी फोर आता है। अब सिक्स के आगे कौन से फैक्टर हैं, थ्री और टू, थ्री टू ज़ा सिक्स। अब टू के आगे नेक्स्ट कौन से फैक्टर हैं, टू टू ज़ा four. This is a tree factor method. ये हमारा ट्री मेथड होता है फैक्टर निकालने का। इस फैक्टर इस इसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, टेबल को वहाँ तक पढ़ते हैं जहाँ तक ट्वेंटी फोर आए। सिक्स का टेबल फोर तक रीड करोगे, जब ट्वेंटी फोर आ जाएगा तो ये दोनों हमारे फैक्टर बन गए हैं। आगे से इनके भी फैक्टर फाइंड आउट करोगे आप, थ्री टू ज़ा टू टू ज़ा। तो लास्ट में आप लिखोगे the factors, the factors of factors of twenty four is, कौन से फैक्टर हैं, थ्री, पहले आप छोटे फैक्टर लिखोगे, two multiply two multiply two multiply three. इसको आप मल्टीप्लाई करके भी देख सकते हो, आपका आंसर ट्वेंटी फोर ही आएगा। टू टू ज़ा फोर, फोर टू ज़ा एट, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर। तो this is a factors of a twenty four.
अब हम जो इसमें रीड करने वाले हैं वो करने वाले हैं H C F. H C F होता है highest common factor. Highest common factor को निकालने के हमारे पास टू मेथड होते हैं। हमारे पास फर्स्ट मेथड होता है प्राइम फैक्टोरियल मेथड। सबसे पहले हमारे पास होता है prime factorial factorial factorialism method and next हमारे पास होता है second division method. Students, H C F में हमारे पास टू मेथड होते हैं। एक होता है हमारे पास प्राइम फैक्टोरियलिज्म मेथड और दूसरा होता है division method. First method prime factorisation method, हम फर्स्ट मेथड करेंगे सबसे पहले। इस मेथड के अकॉर्डिंग क्या होता है, हमें सभी को अलग-अलग करना होता है। जैसे आपके पास गिवन क्वेश्चन है one zero eight, one four four, one eighty. जैसे छोटी क्लासों में हम करते थे लघुत्तम, हिंदी में से बोलते हैं लघुत्तम समावर्तक, ठीक है। तो आप इसको और हिंदी में इसको एक होता है L C M, H C F, इन दोनों को अलग अलग नाम से बोलते हैं, लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक के नाम से बोला जाता है। तो अब इसमें हम H C F के नाम से इसे शो करते हैं। H C F के हम और कई नाम भी होते हैं, जैसे क्वेश्चनों में जब हमारे पास वर्ड्स प्रॉब्लम आती है तो HIGHEST COMMON FACTOR, उसमें हमें कैसे पता लगता है कि HIGHEST COMMON FACTOR ही फाइंड करना है। जब हमें यहाँ वहाँ पर लिखा हो मैक्सिमम, मैक्सिमम नंबर फाइंड करो, मैक्सिमम डिजिट फाइंड करो, तो हमें उसमें H C F ही निकालना है, H C F ही फाइंड आउट करना है। और अगर हमारे पास आ जाए ग्रेटेस्ट, ग्रेटेस्ट लिखा आ जाए तो इससे भी हमें पता लगता है कि उस क्वेश्चनों में H C F ही हमें फाइंड आउट करना है। मैक्सिमम आ जाए, ग्रेटेस्ट आ जाए, मतलब ज़्यादा की बात की हो, हाईएस्ट पावर की बात करिए, हाईएस्ट चीज़ निकालने के बारे में कहा हो, तो हमें उसमें क्या ही निका-, क्या निकालना है, क्या फाइंड आउट करना है, H C F ही फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले जो हम मेथड कर रहे हैं उस मेथड के अकॉर्डिंग सबसे पहले हमें ये डिजिट को इस तरह लिखना है। सबसे पहले हम 108 को 2 के टेबल से देखेंगे। 2 के टेबल में देखेंगे ये आता है, यस आता है। टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा एट। नेक्स्ट फिर से 4 है पीछे तो हम 2 की डिजिट से करेंगे, टू टू ज़ा फोर, टू सेवन ज़ा फोर्टीन। अब पीछे 7 डिजिट है तो 2 के टेबल में नहीं आएगा, तो आप 3 के टेबल पर करोगे, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन। अब पीछे 9 आ गया, अब ये भी 3 के टेबल में आएगा, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड थ्री वन ज़ा थ्री। अब नेक्स्ट आप करोगे टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू टू ज़ा फोर।
नेक्स्ट टू थ्री ज़ा सिक्स, टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व। फिर से आप इसको डिवाइड करोगे टू से, टू वन ज़ा टू, टू एट ज़ा सिक्सटीन, नेक्स्ट टू नाइन ज़ा एटीन, नेक्स्ट थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड थ्री वन ज़ा थ्री। अब नेक्स्ट करोगे वन एट्टी, टू नाइन ज़ा एटीन, जीरो, टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, नेक्स्ट फाइव वन ज़ा फाइव। ये सभी हमारे जो हैं हमारे पास फैक्टर्स आ गए हैं। अगर हमसे क्वेश्चन हमारे पास ये आता है कि find the factor this and this, तो सिर्फ क्वेश्चन को हम यहाँ तक करेंगे, इसके फैक्टर्स लिख देंगे ओनली। यहाँ तक देखो स्टूडेंट्स, वन एट जीरो के फैक्टर हमारे पास कितने हैं, two multiply two, three multiply three multiply three and one four four के फैक्टर्स क्या हैं हमारे पास, two multiply two multiply two multiply two multiply three multiply three. And next one eighty के फैक्टर्स क्या हैं हमारे पास, two multiply two multiply three multiply three multiply five. तो सिर्फ यहीं तक क्वेश्चन को शो करना होगा जब सिर्फ पूछा जाए ओनली फैक्टर्स। बट इसमें क्या पूछा है हमारे पास, H C F. H C F का मतलब होता है कॉमन फैक्टर, कॉमन फैक्टर इन सभी में जो कॉमन है। तो सबसे पहले हमें देखना है हमारे पास टू तीनों में है, तो हमारे पास क्या कॉमन है, टू। नेक्स्ट हमारे पास फिर से टू कॉमन है, मल्टीप्लाई टू। नेक्स्ट हमारे पास three three three, three three three, two times three है, थ्री थ्री। इन सबको हम मल्टीप्लाई कर देंगे, टू टू ज़ा फोर, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, ट्वेल्व थ्री ज़ा thirty six. This is the thirty six हमारे पास क्या है, H C F. This is a answer. Okay student, तो ये हमारे पास था H C F, H C F highest common factor निकालने का फर्स्ट मेथड। अब स्टूडेंट मैं आपको एक बात और समझाना चाहूँगी जो बहुत इंपॉर्टेंट है। सभी बच्चे यहाँ फंस जाते हैं, कुछ बच्चे यहाँ फंस जाते हैं कि हम कहाँ किस टेबल से डिवाइड करें इसको। सबसे पहले तो ये ध्यान रखना है हमें कि छोटे टेबल से ही हमारी शुरुआत होनी चाहिए, छोटे टेबल से बड़े टेबल की ओर जाना है। सबसे पहले हम बड़ा टेबल नहीं कर सकते, छोटे टेबल से ही बड़े टेबल की ओर जाना है नीचे को, ठीक है। और सेकंड आपने इस बात का ध्यान रखना है, जब यहाँ इवन डिजिट है, इवन टू फोर सिक्स एट जीरो, जब ये आपके पास इवन डिजिट होती हैं तो ये इवन टेबल पर ही जाती हैं। जैसे टू फोर सिक्स एट टेन, ट्वेल्व, सिक्सटीन, नेक्स्ट आगे बढ़ते रहते हैं एटीन, ट्वेंटी। तो अगर हमारे पास इवन डिजिट है, कई बार हमारे पास बहुत बड़े बड़े सम आते हैं, फोर डिजिट के सम होते हैं, फाइव डिजिट के सम होते हैं यहाँ इस जगह पर, तो हमें सबसे पहले उसकी पीछे वाली डिजिट देखनी होती है। अगर पीछे वाली डिजिट इवन है तो वो इवन टेबल पर ही जाएगा। अगर पीछे वाली डिजिट हमारी ओड है तो फिर वो ओड टेबल्स पर जाते हैं। अगर पीछे वाली डिजिट हमारी ओड हो, अगर हमारी यहाँ ये डिजिट ओड है, ये वाली डिजिट ओड है, तो वो ओड टेबल पर ही जाते हैं। ओड टेबल हो गए जैसे हमारे three, seven, nine, eleven, thirteen, seventeen, nineteen. आपने पीछे से डिजिट का ध्यान रखना है। अगर इस चीज़ का ध्यान रखोगे तो सम थोड़ी जल्दी हो जाएंगे, थोड़ा आपका टाइम वेस्ट कम होगा। अब कुछ ऐसे डिजिट्स होती हैं जो पर्टिकुलर एक ही जो डिजिट पर जाती हैं, उस चीज़ों को थोड़ा माइंड में रखना होता है। जैसे अब ये इस सम पर बच्चे फंस जाते हैं, ये सम पर कि ये किस पर जाएगा, ना तो ये टू पर जाता है, ना थ्री पर, फोर पर, फाइव से। अब क्योंकि और डिजिट है तो मैंने और टेबल्स पर कहा है। सबसे पहले आप थ्री पर चेक करो, देन फाइव पर, then seven and then nine, फिर then eleven, eleven, eleven one ज़ा इलेवन, इलेवन टू ज़ा ट्वेंटी टू, इलेवन वन ज़ा इलेवन, देन इलेवन वन ज़ा इलेवन, इलेवन वन ज़ा इलेवन एंड देन इलेवन वन ज़ा इलेवन। तो इस तरह के काफ़ी सम होते हैं जो हमें कंफ्यूज कर देते हैं। तो स्टूडेंट आपने सिर्फ इस चीज़ का ध्यान ही रखना है कि इवन टेबल से करना है, इवन नंबर हो तो। अगर ओड नंबर हो तो ओड टेबल पर ही जाएंगे, आपने ओड टेबल पर उसको डिवाइड कर करके देखना है। नेक्स्ट आपको नेक्स्ट मेथड अब हम बताते हैं आपको division method. ये तो था हमारे पास प्राइम मेथड, अब नेक्स्ट है हमारे पास division method. सेकंड मेथड जो है हमारा, ये है हमारा division method. H C F निकालने का सेकंड मेथड है हमारे पास division, division method. Student इसमें आपको कई सम्स में टू डिजिट गिवन होती है और कईयों में थ्री डिजिट गिवन होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम टू डिजिट आपको से करवाते हैं, आपको वन ट्वेंटी और वन वन सेवन, इस तरह हमें टू डिजिट दी होती है और हमें division method पूछा होता है। तो आपने क्या करना है इस में जो आपको है one zero two, sorry one zero two है यहाँ, वन जीरो टू को आप बाहर रखोगे, बड़ी वाली डिजिट को आप अंदर रखोगे, ठीक है। तो आप डिवाइड करना स्टार्ट करोगे। जैसे हमने इस डिवाइड को हम छोटी डिवाइड बोलते थे, हिंदी में छोटी डिवाइड भी बोला जाता है इसको, और इंग्लिश में हम इसको division method बोलते हैं। तो इस डिवी-, इस division method में हमें H.C.F कैसे फाइंड करना है वो देखो आप। फर्स्ट ऑफ ऑल आपने क्या करना है, इसका टेबल यहाँ तक रीड करना है, तो वन पर ही जाएगा ये, नेक्स्ट आपके पास यहाँ फिफ्टीन रिमाइंडर है। अब आपने इस जगह पर इस यहाँ पर जो है वो रखना है और आपको रिमाइंडर से इसको डिवाइड करना है और ये तब तक करना है जब तक हमारा पूरा कट ना हो जाए। अब हमारे पास क्या आ जाएगा यहाँ पर नाइन जीरो। अब आप रिमाइंडर फाइंड करोगे टू टेन में से वन, फिर से आप इस जगह को, इस रिमाइंडर को यहाँ रखोगे और ट्वेल्व से डिवाइड करोगे तो ट्वेल्व वन ज़ा ट्वेल्व, थ्री आपका रिमाइंडर आ गया। अब आप इस ट्वेल्व को यहाँ रखोगे, ओके स्टूडेंट, और थ्री से डिवाइड करोगे, थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व। अब ये कट हो गया, तो यहीं पर आपका ये सम फिनिश हो गया और थ्री आपके पास क्या आ गया, H.C.F. एक बार दोबारा देख लो आप इस सम को। आपने बड़ी डिजिट को अंदर रखना है और छोटे स्मॉल डिजिट को बाहर रखना है, डिवाइड करना स्टार्ट करना है। जो रिमाइंडर आएगा उसने जिससे आपने डिवाइड करा है उसको अंदर रख के उसको डिवाइड करना है और ये प्रोसेस तब तक चलेगा जब तक हमारा क्रॉस नहीं हो जाता। ओके स्टूडेंट, अब इसी के जैसा एक और क्वेश्चन है, उसमें आपको टू की जगह थ्री डिजिट गिवन है। देखिए स्टूडेंट, इसी का सेकंड क्वेश्चन आपको थ्री डिजिट गिवन है, two zero five zero, two three four zero and two eight seven five. ये थ्री डिजिट आपको गिवन है। तो इसमें आपने क्या करना है, जो ग्रेटर डिजिट है, थोड़ी बड़ी डिजिट है, उसको आपने अंदर और जो स्मॉल डिजिट है उसको आपने बाहर रख के डिवाइड करनी है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप क्या करोगे, वन पर ही आपका जाएगा, ठीक है। जीरो फोर में से फाइव लेस नहीं होता तो फिफ्टीन में से फाइव लेस करोगे, फोर्टीन में से, सॉरी फोर्टीन में से फाइव लेस करोगे नाइन एंड टू का टू। ओके स्टूडेंट, अगेन जिस डिजिट से डिवाइड करी है वो डिजिट आपकी डिवाइड करेंगे उसको, टू नाइन्टी से डिवाइड होगा। ओके स्टूडेंट, अब ये आपका जाएगा सेवन पर, सेवन, ये आपका सेवन, सेवन नंबर पर लिखेंगे इसको। जीरो में से जीरो गया जीरो, फाइव में से थ्री गए टू। ओके स्टूडेंट, इस डिजिट को फिर से आप डिवाइड में लेके आओगे, टू नाइन्टी और ट्वेंटी से आप डिवाइड करोगे, ट्वेंटी वन ज़ा ट्वेंटी, क्योंकि पहली डिजिट ट्वेंटी से बड़ी है तो आप दो टू ही डिजिट का यूज़ करोगे डिवाइड करने के लिए। नाइन ज़ीरो एंड ये जाएगा फोर पर, ट्वेंटी फोर ज़ा एट्टी।
अब आपका रिमाइंडर आ गया टेन। अब आप फिर से डिवाइड में क्या लेके आओगे, इस डिवाइड को ट्वेंटी एंड ट्वेंटी टू ज़ा twenty. This cross and this is your not answer. अब आप क्या करोगे इस, क्योंकि हमारे पास एक डिजिट और है, अगर हमारे पास टू डिजिट ही होती तो ये हमारा आंसर होता। अब हम इस डिजिट को इस डिजिट से डिवाइड करेंगे, ten divide two eight seven five. अब टेन टू ज़ा ट्वेंटी। ओके स्टूडेंट, इसको लेस करेंगे एट आ जाएगा, ऊपर से सेवन नोट डाउन करेंगे। अब टेन एट ज़ा एटी एंड सेवन ऊपर से नोट डाउन करोगे फाइव। ओके स्टूडेंट, अब आपका किस नंबर पर जाएगा, सेवन पर, सेवेंटी। अब आ गया आपका रिमाइंडर फाइव, क्योंकि आपका रिमाइंडर आ गया, हमने कहा था रिमाइंडर नहीं होना चाहिए इसमें, इस वाली डिजिट को डिवाइड में रखेंगे, फाइव टू ज़ा ten. This is your answer. H C F आपके पास आ गया five. This your answer. Okay student, तो आज के लिए मैंने आपको H.C.F के टू मेथड बताए हैं। फर्स्ट मेथड आपके पास है प्राइम, जिसमें आपको अलग-अलग करके डिजिट को करना है, और सेकंड मेथड है आपके पास division method. ओके स्टूडेंट, आज के लिए इतना ही। अब नेक्स्ट वीडियो में हम एलसीएम को रीड करेंगे। ओके, तब तक के लिए गुड बाय।